Nouns का क्या मतलब होता है ये आज के इस वीडियो में सीख लेते हैं। Nouns जो है वो नाउन का प्लूरल होता है, यानी कि एक से ज़्यादा नाउन को हम Nouns कहते हैं और नाउन का अर्थ होता है संज्ञा या नाम, यानी कि संज्ञा या नाम को हम नाउन कहते हैं। और संज्ञा का मतलब होता है कि किसी भी व्यक्ति, वस्तु, प्राणी, गुण, भाव या स्थान का जो नाम होता है उसको संज्ञा कहा जाता है। तो एक से ज़्यादा संज्ञा को हम Nouns कहते हैं, यानी कि जैसे किसी व्यक्ति का नाम है तो वो भी एक संज्ञा है और व्यक्ति अपने आप में भी एक संज्ञा है। यानी कि जैसे हम शेर, चीता या आदमी कहें तो ये भी संज्ञा है और फिर आदमी किसी आदमी का नाम लें तो वो भी उसके लिए एक संज्ञा है और पेड़ पौधे या पेड़ पौधों के जो नाम हैं वो भी एक संज्ञा है। एक से ज़्यादा को हम Nouns कहते हैं। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि हम विशेषण से संज्ञा बना सकते हैं तो आप कहेंगे we can form nouns from adjectives. We can form nouns from adjectives. या अगर आप ये कहना चाहें कि यह एक ऐसी भाषा है जिसमें संज्ञाओं का स्वतंत्र रूप से उच्चारण किया जाता है तो आप कहेंगे it is a language in which nouns are freely verbalized. It is a language in which nouns are freely verbalized. या अगर आप ये कहना चाहें कि हमें अन्य संज्ञाओं द्वारा नामित किया जाएगा तो आप कहेंगे we would be designated by other nouns.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और English में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।